Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो इस वीडियो में हम Book App का ओवरव्यू देखने वाले हैं, जो हम Book App को क्रिएट करने वाले हैं हमारे सीरीज़ में। हमारे यूट्यूब चैनल पे जल्दी से एक Book App से रिलेटेड एक सीरीज़ आने वाली है जिसमें हम कम्प्लीटली Book App को क्रिएट करने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Book App हम कौन सा क्रिएट करेंगे। तो हम आज Book App का ओवरव्यू देखेंगे। ओके, तो आप देख सकते हो अभी हम मोबाइल स्क्रीन में आ चुके हैं। अभी हम सबसे पहले Book App को ओपन करेंगे। तो हम सर्च बार में सर्च करेंगे Book App. तो आप देख सकते हो ये जो फर्स्ट में दिखाई दे रहा है Book App, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन रन हो जाएगी। तो आप देख सकते हो book app powered by Rohit. Okay, तो जैसे स्प्लैश स्क्रीन एंड हुई उसके बाद देख सकते हो हमारा होम स्क्रीन ओपन हो चुका है। आप ऊपर देख सकते हो यहाँ पे नेविगेशन ड्रॉअर हमने इम्प्लीमेंट किया है जिसमें सभी लिंक्स आपको मिल जाएंगे, जैसे visit website, follow on Facebook, rate, share, privacy policy, terms and condition and more. In link को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं ये सभी चीज़ हम सीखने वाले हैं हमारे Book App के ट्यूटोरियल में। ओके, अभी मैं इसको क्लोज कर देता हूँ एंड आप बाजू में देख सकते हो यहाँ पे सर्च बार शो हो रहा होगा आपको। तो ये वर्क करता है कि नहीं करता है हम सबसे पहले देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे थ्री को सर्च कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है बुक थ्री। तो यहाँ से आप इस तरीके से सर्च भी कर सकते हो। तो मैं अभी सर्च बार को क्लोज कर देता हूँ एंड आप देख सकते हो यहाँ पे book one, book two, book three, book four, book five यहाँ पे शो हो रहा है। तो इसकी जगह आप चेंज भी कर सकते हो, टाइटल को भी चेंज कर सकते हो। जैसे बुक वन की जगह आप जावा लिख सकते हो, यहाँ पे पाइथन लिख सकते हो, यहाँ पे कुछ भी सी प्लस प्लस सी, यहाँ पे आप टाइटल चेंज कर सकते हो, यहाँ पे इमेज भी आप इजीली चेंज कर सकते हो। ओके, अभी हम क्या करेंगे, बुक वन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे हम बुक वन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है getting the content. Okay, and यहाँ पे इंटरेस्टियल एड्स भी लोड हो चुके हैं। तो इंटरेस्टियल एड्स इसलिए लोड भी क्योंकि हमने जैसे बुक वन पे कोई क्लिक करेगा तो उसको इंटरेस्टियल एड शो होनी चाहिए, ये हमने कोडिंग की है, इसलिए यहाँ पे इंटरेस्टियल एड शो हो रहा है। अभी हम सबसे पहले इसको क्लोज कर देंगे। तो जैसे हम इसको क्लोज करेंगे तो यहाँ पे हमारी पीडीएफ शो हो जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पीडीएफ हमारी शो हो चुकी है एंड नीचे में आप देख सकते हो यहाँ पे टेस्ट एड्स जो कि हमने यहाँ पे बैनर एड्स को इम्प्लीमेंट किया है। तो देखो ये पीडीएफ यही कहाँ से आई है, तो हमने यहाँ पे Firebase कनेक्शन का यूज़ किया है। तो हमने ये पीडीएफ को Firebase में अपलोड किया है एंड वहाँ से हमने इसको रिट्राइव किया है। तो हम Book App के सीरीज में कम्प्लीटली देखेंगे कि इसको Firebase कनेक्शन को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं एंड पीडीएफ को कैसे रिट्राइव करते हैं। अभी हम सबसे पहले बैक कर देते हैं एंड जैसे हम बैक पे क्लिक करेंगे तो हम होम पेज में आ जाएंगे। तो I hope अभी आपको Book App का ओवरव्यू कंप्लीटली समझ में आएगा। हम Book App के सीरीज में देखने वाले हैं कि नेविगेशन ड्रॉवर को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, सर्च बार को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं एंड ये जो देख सकते हो ये रिसाइकलर व्यू यहाँ पे हमने इंप्लीमेंट किया है, तो रिसाइकलर व्यू को भी कैसे इंप्लीमेंट करते हैं एंड Firebase कनेक्शन कैसे इंप्लीमेंट करेंगे हमारे प्रोजेक्ट में एंड उसको पीडीएफ को कैसे रिट्राइव करेंगे हम ये भी देखने वाले हैं। एंड साथ ही साथ हम एड्स को कैसे इंप्लीमेंट करेंगे ये भी देखेंगे। तो I hope guys अभी आपको Book App का ओवरव्यू कंप्लीटली समझ में आया होगा। तो अगर आपको इस Book App का सोर्स कोड चाहिए तो इसका कॉस्ट रहेगा 2000 अगर इस Book App में आपको कुछ चेंजेस करके चाहिए तो इसका कॉस्ट रहेगा 5000 एंड अगर आपको इसको फ्री ऑफ कॉस्ट क्रिएट करना है तो आप हमारे चैनल पे जा सकते हो एंड Book App के सीरीज़ के जो भी यूट्यूब वीडियोस रहेंगे उसको फॉलो करके आप इजीली इसको क्रिएट कर सकते हो। तो I hope guys अभी आपको क्लियरली समझ में आओगा Book App के बारे में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना, हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।